उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सभापति रमेश यादव के बेटे अभिजीत उर्फ विवेक यादव की संदिग्ध मौत के मामले में पुलिस ने खुलासा कर दिया है। इस मामले में पुलिस ने जांच के बाद अभिजीत की मां मीरा यादव को गिरफ्तार कर लिया है। पूछताछ में मीरा ने कबूला है कि वो बेटे के अभद्र व्यवहार से परेशान थी और अभिजीत से उसकी कहासुनी भी हुई थी, जिसके बाद उसने चुन्नी से गला घोंटकर बेटे को मौत के घाट उतार दिया।
रहते थे। आज सुबह उनकी मृत्यु की सूचना प्राप्त हुई थी। इस आधार पर थाना हजरतगंज की पुलिस मौके पर गई थी। वहां पर उनके परिवारीजनों द्वारा ये बताया गया कि उनकी स्वाभाविक मृत्यु हुई है, इसलिए वो कोई कार्रवाई नहीं चाहते हैं। किंतु पुलिस को संदेह होने पर पंचायतनामा उनका भरा गया और शव को पीएम के लिए भेजा गया। आज शाम को पीएम रिपोर्ट प्राप्त हुई। पीएम रिपोर्ट में स्ट्रैंगुलेशन पाया गया है। इस प्रकार गला घोंटने से उनकी मृत्यु पाई गई है। पुलिस जो भी उपलब्ध तथ्य एवं साक्ष्य हैं उसके आधार पर छानबीन कर रही है और उनके परिवारीजन तथा अन्य सभी संबंधित लोगों से पूछताछ की जाएगी। जो भी तथ्य एवं साक्ष्य पाए जाएंगे उस आधार पर अग्रेतर विधिक कार्रवाई होगी।
हालांकि परिजन पहले कुदरती तौर पर मौत का दावा कर रहे थे, लेकिन पांच डॉक्टरों के पैनल ने सभापति रमेश यादव के बेटे का पोस्टमार्टम किया, जिसके बाद रिपोर्ट में ये बात सामने आई कि अभिजीत की मौत गला घोटने से हुई थी। फिलहाल पुलिस ने आरोपी मां को गिरफ्तार कर लिया है और आगे की कार्रवाई की जा रही है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Lucknow से अनिल सैनी की रिपोर्ट।